मंत्र जब जब भी आप करते हैं उसमें दो चीजों का विशेश महत्र है सरप्रतम आपको ये जानना आवश्यक है कि आपका मंत्र शट कर्म में किस प्रकार का मंत्र है और दूसरा कि वो जिस प्रकार का मंत्र है उसके अनुसार क्या हमने सही दिशा चुनी है क्योंकि सही मंत्रों का चैन करना और उसके अनुसार दिशा का चैन करना इसी पर डिपेंड करता है आपकी सफलता और असफलता अगर आप सही मंत्र का चैन करते हैं सही दिशा का चैन करते हैं तो आप सही माईने में सिध्धी प्राप्त कर सकते हैं और आपका मंत्र आपके दिशा नुसार या आपके अरश्रिक्ता नुसार कारे करने लगता है जैसे की वशी करण मंत्र हो अगर तो उसमें आपको पूर की दिशा की ओर मुख करके जब करना चाहिए मावन एवं उचाटन कारे जो है वो दक्षीन दिशा में मुख करके करना चाहिए तथा विद्या धन शांती कर्म हो या आयू की रक्षा की बात हो किसी के तो ये सभी कर्म उत्तर मुख हो करके अथा उत्तर की तब बैठ करके जब करना चाहिए इससे आपको जल्द सिध्धी प्राप्त होती है और विशेश लाब होता है तो सभी शटकर में दिशा को आप एक महत्वपुन स्थान दे करके अगर जब करते है तो आपकी सफलता निश्चित हो जाती है और आपका मंत्र जल्दी ही आपके कार्य को संपन्न करता है यह अक्सर पाया गया है यही कारण है कि बड़े बड़े विशेमुनी मंत्र के भेट के नुसार ही दिशा का चैन करते है और उसी दिशा की तरफ मूग करके ही वो जब करते हैं जिससे उन्हें सिध्धी यहां भी प्राप्त होती है और उन्हें लाब में मिलता है